आगामी 12 सितंबर से कॉंग्रेस केदारनाथ प्रतिष्ठा यात्रा की फिर से शुरुवात करनी जा रही है आपको बता दी 31 जुलाई को केदारनाथ में आई आपदा के बाद कॉंग्रेस ने अपनी यात्रा सगित कर दी थी कॉंग्रिस की प्रतिष्था यात्रा को लेकर बीजेपी विधायक विनोथ चमोली ने कॉंग्रिस पर तंच किया है उन्होंने कहा कि कॉंग्रिस की केदारनाथ यात्रा सिर्फ और सिर्फ राजणितिक यात्रा है उन्होंने कहा कि पिछली बार जब कॉंग्रेस ने अपनी यात्रा शुरू की थी तो वहां की स्थानी जन्ता ने कॉंग्रेस का जम कर विरोध किया था और बाद में कॉंग्रेस ने आपदा का बहाना बना कर अपनी यात्रा को स्थागित करने का नाम दिया था केदारनाथ की जनता जागरुख है और वहाँ की जनता कभी नहीं चाहेगी कि केदारनाथ धाम के नाम पर पोई राजनिती हो निकट भविशे में वहाँ की जनता इस यात्रा का विरोध करेगी को अगरिस के सिर्फ और सिर्फ एक राजनिती की आत्रा है जो केदानाथ बिदान सभा में होने वाले जो चुनाओं है निकट भविशे में उसको लेकर की जा रही है और मैंने पहली का है बला स्पष्ट का है कि बाबा केदार एक जागरित केदार है कोई ऐसा नहीं कि उसको लिया जाएगा तो निश्यत तोर पर जिस तरह से कॉंगरिस कर रही है और बाबा भी देख रहा है अब पिछले दिनों आपने देखा कि पिछली बार अस्थानिय लोगों नहीं उनका विरूद कर दिया उसे कारण उनको वापस आना पड़ा बाद में यात्रा इस्तंगित नाम पर राजनीती हो और वो इसका विरोध करेगी आप निकट भुष्य में देख लेना जब दिल्ली के अंदर केदार धाम बनने का इतना बड़ा विरोध हो सकता है सरकार को कानून बनाना पड़ सकता और उनको अपना नेने वापस लेना पड़ सकता है तो केदारनात के लोग इस केदारनात यात्रा को यह राजनीती यात्रा को कैसे वहां पर होने देंगे कैसे उसको स्विकार करें यह वाने वाला समय बताएगा एक बड़ा प्रशने महां के